नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। UP NHM में दोस्तों 2900 प्लस जो कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी आई थी उसकी लास्ट डेट ओवर हो गई है। अब काफ़ी सारे दोस्तों का सवाल यह है कि सर इसकी परीक्षा कब तक हो सकती है और इसका सिलेबस वगैरह क्या रहने वाला है। तो हम एक एक करके दोस्तों अच्छे से क्लियर करेंगे आप लोगों को, जिससे कि आपको एकदम सारी चीज़ अच्छे से समझ में आ सके। फॉर्म आप दोस्तों भली बात इसके लिए कंप्लीट कर दिए होंगे, इसके ऊपर हम काफ़ी सारे वीडियो पहले बना चुके हैं और आपको बता दिए थे कि आप इसमें टेक्निकल या फिर नॉन टेक्निकल डिग्री रखते हैं तो आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे काफ़ी सारी वैकेंसी दोस्तों टेक्निकल डिपार्टमेंट से थी और इसमें एक वैकेंसी ऐसी थी जो नॉन टेक्निकल थी, है ना, जो कि आपको पता है सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइजर दो सौ तिरानवे पद जिसके लिए थे और अट्ठाईस हज़ार पंद्रह जिसके लिए सैलरी रखी गई थी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पता है कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई थी। अगर आपने फॉर्म को भरा होगा तो आप हमारी बात को समझ पा रहे होंगे। उन्नीस उनतीस सौ अस्सी दोस्तों टोटल पोस्ट थी यहाँ पर। पहले तो हम बात करेंगे दोस्तों कि इसका सिलेबस क्या रहने वाला है, उसके बाद देखेंगे कि इसकी परीक्षा कब तक संपन्न करा ली जाएगी। तो नीचे आ जाते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको अच्छे से सबको समझाया गया है कि सिलेबस में आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों बहुत ध्यान से देखिएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि आपका कंप्यूटर पे टेस्ट कराया जाएगा, सीबीटी टाइप का जो परीक्षा होती है, है ना। और टोटल परीक्षा दोस्तों ऑब्जेक्टिव रहने वाली। एक एक करके दोस्तों आप इसको पढ़ सकते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, हम आपको समझा देते हैं अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो इसको। यहाँ पे लिखा है the computer based test will be held for during दो घंटे, यानी दो घंटे की आपकी परीक्षा होगी जो कि सौ अंक की होगी, है ना, जिसमें दो सेक्शन में पेपर बटा हुआ होगा। सेक्शन वन अस्सी नंबर का होगा और सेक्शन टू जो होगा दोस्तों बीस नंबर का होगा, है ना। मैं आपको मोटी मोटी बातें यहाँ पर समझा दे रहा हूँ जिससे कि आप सारी चीजें समझ पाएंगे। देखिए सेक्शन वन में क्या होगा दोस्तों, प्रोफेशनल नॉलेज से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अर्थात आपने जिस पोस्ट के लिए आवेदन दिया है उससे संबंधित क्वेश्चन होंगे आपके अस्सी। जैसे आपने एमएलटी या डीएमएलटी के लिए फॉर्म फिल किया है तो डीएमएलटी डिपार्टमेंट के अंदर जो क्वेश्चन बनते हैं वहां से जो नॉलेज होती है उस पर आधारित दोस्तों क्वेश्चन होंगे। अभी आपने सीनियर ट्रीटमेंट सुपरवाइजर के लिए जो आवेदन दिया है तो सुपरवाइजर के सुपरविजन के जो काम होते हैं उससे संबंधित जो क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपसे पूछे जाने, जिनकी संख्या रहने वाली है दोस्तों अस्सी क्वेश्चन, ठीक है ना। उसके अलावा दोस्तों जो बीस नंबर आपके बचते हैं वो पूछे जाएंगे आपके, यहाँ पे जीके पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज आपसे पूछी जाएगी, जो कि बीस अंक की रहने वाली है। टोटल पेपर आपका सौ नंबर का हो जाता है। कोई भी निगेटिव मार्किंग दोस्तों इसके लिए नहीं है, मतलब आप कितने भी क्वेश्चन गलत करें आपसे निगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं की जाएगी आपकी जब ओएमआर चेक होगी। तो आपको समझ में आ गया, दो सेक्शन में पेपर बटा हुआ रहेगा, मतलब पेपर एक ही होगा लेकिन सेक्शन दो होंगे। अस्सी नंबर प्रोफेशनल नॉलेज मतलब जो आपकी कोर्स के दौरान आपने सीखा है उससे संबंधित क्वेश्चन रहेंगे, और 20 क्वेश्चन आपके जीके, रीजनिंग, कंप्यूटर वगैरह से रहने वाले हैं। तो उसी हिसाब से दोस्तों आप अपनी तैयारी को करते हुए चलिएगा, ठीक है ना। आगे हम बात करेंगे कि इसकी परीक्षा कब तक हो सकती है। यहाँ पर एक चीज को बहुत अच्छे से समझिए दोस्तों, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में बताया गया है कि कितने क्वालिफाइंग मार्क्स आपको चाहिए। तो देखिए जनरल और ईडब्ल्यूएस के आप हैं तो 33% अंक लाना जरूरी, अर्थात 100 में से 33 नंबर लाना जरूरी होगा जनरल और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट के लिए। वहीं आप ओबीसी से हैं दोस्तों तो 30% अंक अर्थात 100 में से 30 नंबर लाना जरूरी है, तब आप क्वालिफाई समझे जाएंगे, अर्थात तब आपको समझा जाएगा कि आपने पेपर पास कर लिया है। एससी, एसटी या पीडब्ल्यूडी से अगर आप आते हैं तो 24% अर्थात 100 का 24 नंबर लाने आपको जरूरी होंगे। अब देखिए दोस्तों एक बात को ध्यान से समझिएगा, आप जनरल के हैं और आप 33 नंबर ले आए तो आप ये ना समझें कि आप 33 नंबर ले आए हैं तो आपको नौकरी मिल गई है, यानी कि आपने पेपर पास कर लिया है। आपने सिर्फ पेपर पास किया है दोस्तों, अभी जो कट ऑफ लगेगी अगर आप उसमें आते हैं तब आपको नौकरी मिलेगी। बात समझ में आती है आपको? यानी कि ये मिनिमम कट ऑफ अंक हैं, ये मिनिमम नंबर हैं जो कि 100 में से आपको लाने। उसके बाद अगर मान के चलिए कि 2980 पोस्ट थी और उसके सापेक्ष लड़के पास हो गए यहाँ पर 10,000, है ना। अब 10,000 बच्चे ऐसे हैं जिनके 33 से भी ज़्यादा नंबर हैं, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, तो ऐसी कंडीशन में मेरिट लगाई जाएगी। ये सभी कैटेगरी के लिए लागू होगा। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि एक पोस्ट के लिए एक अनुपात तीन के अनुपात में बच्चों को क्वालिफाई कराया जाएगा। तो 2980 वैकेंसी, तो लगभग मोटा मोटा आप मान के चलिए 9000 बच्चे क्वालिफाई होंगे, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, है ना। तो उनमें से 2980 बच्चों को ज्वाइनिंग दी जाएगी। बात आपको समझ में आ गई कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या है और इसका सिलेबस क्या है। सिलेबस बिल्कुल साफ है दोस्तों, आपको इन टॉपिकों पे ध्यान देना है जो कि यहां पर बताए जा रहे हैं, ठीक है ना। यहां पे general aptitude, reasoning, general awareness, है ना, और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज जो कि आप जनरली कंपटीशन एग्जाम के लिए पढ़ते हैं, वही दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा। इतनी बात आपको क्लियर हो जाती है। मार्च लास्ट तक दोस्तों इसकी परीक्षा कंडक्ट करा ली जाएगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं ये कॉन्ट्रेक्चुअल अर्थात संविदा की वैकेंसी, इसको जल्दी से कंप्लीट किया जाता है क्योंकि इसकी ड्यूरेशन शुरू में एक साल के लिए रहती है। उसके बाद जब आपका काम वगैरह अच्छा होता है तो इसकी ड्यूरेशन थोड़ी सी और आगे तक बढ़ा दी जाती है, जैसा कि आप लोगों को विदित होगा, आप जानते होंगे। ज़्यादातर चीज़ें आपको दोस्तों क्लियर हो गई होंगी, पोस्ट कितनी कहाँ निकली ये सब जानकारी दोस्तों हम पुरानी वीडियो में दे चुके हैं। अब इस बात को बताने का कोई कारण नहीं क्योंकि इसकी लास्ट डेट ओवर हो चुकी है। आप लोग फॉर्म अच्छे से कंप्लीट कर दिए होंगे, तैयारी करिएगा दोस्तों। काफ़ी अच्छी सैलरी की दोस्तों ये एक जॉब है, है ना। हम यहाँ पर आपको सैलरी वगैरह सब पहले जब नोटिफिकेशन वगैरह के बारे में बता रहे थे तो बताया था कि इसमें कितनी सैलरी आपको मिलेगी। लगभग ज़्यादातर जो अच्छी पोस्टें हैं उनके लिए ठीक ठाक सैलरी यहाँ पर रखी गई है। तो आशा करते हैं दोस्तों सारी जानकारी आपको क्लियर हो गई होगी। अगर आपके मन में अब भी कोई डाउट है तो दोस्तों आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।